Navankur school of computer science की डिजी लेसन में आप सभी DCA and PGDCA student का पुनः हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर के बारे में बताऊंगा। Parts of computer, basic concept of a computer system और ब्लॉक डायग्राम। नंबर एक, इनपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस वह डिवाइस होते हैं जिनके द्वारा हम अपने डाटा या निर्देशों को कंप्यूटर में इनपुट करा सकते हैं। कंप्यूटर में कई इनपुट डिवाइसेस होते हैं। ये डिवाइसेस कंप्यूटर के मस्तिष्क को निर्देशित करती है कि वह क्या करें। इनपुट डिवाइस कई रूप में उपलब्ध हैं तथा सभी के विशिष्ट उद्देश्य हैं। टाइपिंग के लिए हम कीबोर्ड का यूज करते हैं। इनपुट डिवाइस वह डिवाइस हैं जो हमारे निर्देशों या आदेशों को कंप्यूटर के मस्तिष्क सीपीयू तक पहुंचाते हैं। एक कंप्यूटर सिस्टम में मुख्य रूप से कीबोर्ड और माउस यूज किए जाते हैं। इसके अलावा कुछ इनपुट डिवाइसेस निम्न प्रकार के होते हैं: Keyboard, mouse, joystick, light pen, touch screen, digital camera, scanner, digital tablet, barcode reader, OMR, OCR, MICR, ATM। ये सभी इनपुट डिवाइसेस के एग्जाम्पल हैं। इस सीपीयू सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। इसका हिंदी नाम केंद्रीय संसाधन इकाई होता है। यह कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है, अर्थात इसके बिना कंप्यूटर सिस्टम पूर्ण नहीं हो सकता है। इससे सभी डिवाइस जुड़े हुए रहते हैं, जैसे कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर आदि। इसे कंप्यूटर का माइंड भी कहते हैं। इसका मुख्य कार्य प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट करना है। इसके अलावा सीपीयू कंप्यूटर के सभी पार्ट्स जैसे मेमोरी, इनपुट, आउटपुट डिवाइस के कार्यों को भी कंट्रोल करता है।
सीपीयू को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है। एएलयू अर्थात arithmetic logic unit, memory, CU. CU control unit. ALU इसका full form arithmetic logic unit होता है। यह यूनिट डाटा पर मैथमेटिकल प्रोसेस जैसे प्लस, माइनस, इंटू, डिवाइड और लॉजिकल ऑपरेशन करती है। एएलयू कंट्रोल यूनिट से निर्देश लेता है। यह मेमोरी से डाटा को प्राप्त करता है तथा प्रो प्रोसेसिंग के पश्चात सूचना को मेमोरी में लौटा देता है। एएलयू के कार्य करने की स्पीड फास्ट होती है। यह लगभग एक लाख कैलकुलेशन पर सेकंड की स्पीड से कर सकता है। इसमें ऐसा इलेक्ट्रॉनिक एलिमेंट होता है जो बाइनरी अर्थमेटिक की कैलकुलेशन करने में सक्षम होता है। मेमोरी यह इनपुट डिवाइस के द्वारा प्राप्त निर्देशों को कंप्यूटर में स्टोर करके रखता है। इसे कंप्यूटर की याददाश्त भी कहा जाता है। यूजर में कुछ बातों को याद रखने के लिए माइंड होता है, ठीक उसी प्रकार मेमोरी है। यह मेमोरी सीपीयू का अभिन्न अंग है। यह एक स्टोरेज डिवाइस है, अतः इसे कंप्यूटर की मेन मेमोरी, इंटरनल मेमोरी या प्राइमरी भी प्राइमरी मेमोरी भी कहते हैं। कंप्यूटर की मेमोरी को दो भागों में बांटा गया है। रैम, जिसका full form random access memory होता है, यह कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी होती है। नंबर दो, रोम, इसका पूरा नाम arithmet sorry read only memory होता है। यह कंप्यूटर की स्थायी मेमोरी होती है। कंप्यूटर का वह स्थान जहां सभी इंफॉर्मेशन, डाटा या इंस्ट्रक्शंस को स्टोर करके रखा जाता है, मेमोरी कहलाती है। कंप्यूटर की मेमोरी को bit, byte, kilobyte, MB, GB ETC में मापा जाता है। सीयू सीयू का पूरा नाम central processing sorry central unit होता है। सीयू हार्डवेयर की प्रोसेस को कंट्रोल और संचालित करता है। यह इनपुट आउटपुट प्रोसेस को कंट्रोल करता है, साथ ही मेमोरी और एएलयू के मध्य डाटा के आदान प्रदान को निर्देशित करता है। यह प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए निर्देशों को मेमोरी से प्राप्त करता है। निर्देशों को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स में चेंज करके यह उचित डिवाइसेस तक पहुंचाता है। आउटपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइस वे डिवाइस होती हैं जो यूजर द्वारा इनपुट किए गए डाटा को रिजल्ट के रूप में प्राप्त प्रदान करते हैं। आउटपुट डिवाइस के द्वारा कंप्यूटर से प्राप्त रिजल्ट को प्राप्त किया जाता है। इन रिजल्ट्स को डिस्प्ले डिवाइसेस या प्रिंटर के द्वारा यूजर को डिस्प्ले किया जाता है। मुख्य रूप से आउटपुट डिवाइस में प्राप्त इंफॉर्मेशन या तो हम स्क्रीन पर देख सकते हैं या प्रिंटर से पेज पर प्रिंट करा सकते हैं या म्यूजिक सुनने के लिए आउटपुट के रूप में स्पीकर का यूज कर सकते हैं। आउटपुट डिवाइसेस कई प्रकार के होते हैं, जैसे monitor, printer, plotter, projector, sound speaker आदि। Block diagram of computer system. CPU, control unit, arithmetic and logic unit, memory unit, input device and output device. कुछ विशेष तत्व। नंबर एक, इनपुट डिवाइस वह डिवाइस है जो हमारे निर्देशों या आदेशों को कंप्यूटर के मस्तिष्क तक पहुंचाते हैं। नंबर दो, इनपुट डिवाइस वे डिवाइस होते हैं जिनके द्वारा हम अपने डाटा या निर्देशों को कंप्यूटर में इनपुट करा सकते हैं। नंबर तीन, आउटपुट डिवाइस वह डिवाइस होती हैं जो यूजर द्वारा इनपुट किए गए डाटा को रिजल्ट के रूप में प्रदान करते हैं।
नंबर चार, सीपीयू। इसका पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग होता है। यह कंप्यूटर का माइंड कहलाता है। नंबर पाँच, कंप्यूटर का वह स्थान जहाँ सभी इंफॉर्मेशन, डाटा, इंस्ट्रक्शंस को स्टोर करके रखा जाता है, मेमोरी कहलाती है। मेमोरी दो प्रकार की होती है, primary memory and secondary storage memory. Number छः, ए एल यू। इसका पूरा नाम अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। नंबर सात, सी यू. इसका पूरा नाम कंट्रोल यूनिट होता है। Thank you so much. अगले वीडियो में आपको एक न्यू टॉपिक के साथ पुनः आपसे मिलूंगा। धन्यवाद।